हलो गुड इवनिंग डियर नर्सिंग आफिसर्स मैं तरुन सेने आप सबका स्वागत करता हूं आज हम बहुत इंपोर्टेंट डिसकसन एक करेंगे जिससे भौर में हम फस्स गया हैं उसके रिगाड है कि अब हमको क्या किया जाना चाहिए दूसरी बात इस क्लास के अंदर ह कुछ इमेज बेस करेंगे जो आपको नौर से 21 एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट और काफी बेसिक्स कंसेप्ट को सुल जाने में हेल्प करेंगे और आपके स्कोर को इंप्रूव करने में हेल्प करेंगे तो स्वागत है सभी का है कि एसल में है उमीद करता हूं कि आप सभी इस पैंडेविक सीजन में भी अच्छे होंगे पेरिंट्स को भी देख रहे होंगे और अपने पढ़ाई भी कंटिन्यू करें होंगे है क्योंकि पढ़ाई करना भी बहुत जरूरी है जैसे और चीज़े जरूरी है वैसे सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो के लिंक को प्लीज शेयर कर दीजिए जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ जूड़ सके हैं और जैसे ही हम थरसोल्ड वैल्यू क्रॉस करेंगे थरसोल्ड नंबर हैं 70 स्टुनेंट्स को क्रॉस करेंगे और हम जुट जाए बस बुड़ इवनिंग पूजा जी विकास जी मोना जी अप बुड़ इवनिंग सभी को तो जल्दी से टीसल स्टुडेंट स्पेशली इमेज बेस क्लास की स्लाइड प्रॉइड करें ऐसे एक इस्टुडेंट ने लिका है सर जल्दी कल ही कर देंगे आप मुझे एक बार याद दिला दिया अच्छी बात है कल ही आम इसका आपको प्रॉइड कर देंगे ठीक है मॉबाइल एप्लिकेशन में कल ही आपके अप्लोड हो जाएगी पूरी क्लासेज की तो पीडियेड नहीं दे सकते बट एक क्लास का मैंने आपसे प्रोमिस किया था कि 5000 से उपर व्यूज हो जाते हैं तो मैं आपको पीडियेड दूंगा और आपने उसके 5000 से उपर सब्सक्राइब जल्दी का मतलब है कि इतना भी जल्दी नहीं कि उन्नीस सितंबर को पेपर हो जाए है मतलब आने वाली है यह वेकेंसी आपको थोड़ा से द्यां टकना चलिए स्टार्ट कर दें और कोई सवाल है तो लिखिए आसी जी ने लिखाय कि नौर्ट सेट कब होगा सर नौर्ट सेट में दूसरे ऑस्पिटल्स की वेकेंसी आएगी इसलिए यह कुछ डिले होगा ऐसा नहीं एक पांच साथ महीने डिले हो जाएगा बट डिले होगा मेदा जी आरे मेल की वेटिंग लिस्ट आईये एक स्टुडेंट ने मुझे फॉन करके ऐसे बता है कि आरे मेल की वेटिंग लिस्ट आईये कोई गुड़ इवनिंग सभी का स्वागत है टीसल में वीडियो के लिंक को जादा जादा सेयर कर दीजिए और नए इस्टुडेंट प्लीज सब्सक्राइब दी चैनल अभी कर लीजिए जिससे दिक्कत नहीं आए पायल जे बोल रहे हैं कि अक्टूबर तक होगा फिर एम्स बिलकुल मैं तो कहरा हूं कि अक्टूबर के बाद दी होगा ठीक है बटे इसका मतलब यह नहीं है नहीं पांस-दस दिन वाद ही नोटिफिकेसन आ जाए और आप आथ कड़े कर दो ऐसा नहीं आपने पड़ाई गुद इवनिंग तो गुद इवनिंग सभी को हां जी चलें आगे देवेंदर जी ने बोला है बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर मान गए आपको देवेंदर जी पढ़ाने तो अभी तमयन शुरुए नहीं किया ठीक है ओनलाइन में पढ़ाने का इतना कुछ बैठता नही देखिए अब हम कुछ शुरू करने जा रहें ध्यान से समझना है मैं आपको कुछ चीज़ें बोल रहा हूं ध्यान से इस चीज़ को समझना कि पहली प्रोब्लम जिसमें स्टुडेंट फसे हुए है वो ठीक है हम हर बार कोई प्रोब्लम स्टुडेंट की लेते हैं उसका स सेट कब होगा बात ठीक है इसके रिगार्डिंग हमने वीडियो बना दिया है कि अक्टूबर एंड या नवंबर स्टार्ट के आसपास होने की संभावना है बाकी एक्ट्वल में तो नोटिपीकेसं पर डिपेंट करेंगा हम के वल अंदाज लगा सकते हैं जो भी सिनारिय जब भी नौर 220 की बात आ रही है तो हम मांके चरेंकि चल आक्टूबर हो जाएक ऐसे मांके चलते हैं टूबड यह सटार्टिंग नहंबर या एंड एक्टूबर यह मांके-चललेते हैं कि इसमें ओजाएगा ऐसे मांके चले तो भी द्यान से समझेए कि स्टूड ये चैस उतना टाइम हैए नहीं मेरे पास टाइम कम है मेरे पास टाइम कम है यह और इस तक करए साल बार निकालदी आ यह गलत बात जब तक रिजिस्टर में साइन नहीं हो दिए सरोखारी उफिस में तब तक है आपको वेट नहीं करना है तयारी करते ही रहते हैं अmal से समझी कि अब इस्टुडेंट क्या करें कि सब्सक्राइब ढ़तिंस में ऑफ होगा तो मेरे पास अभी देखा जाये तो पूरा सटंबर और वह टू जाप मत्व 20 में 5 मैं 6 अब इसके मन में अजीव सवाल आ रहें क्या रहेंन क्या क्रेज को लूगια ठीक है क्या मैं crash course कर लूँ या फिर मैं किसी coaching में new batch में admission ले लूँ ठीक है या फिर मैं जो अब तक मैंने college में पढ़ाय उसके साब से self study कर लूँ ठीक है तो ध्यान से समझे ऑफिसर जो आपने किया है यदि वो ही करेंगे तो result हो ही आएगा जो आया है अब तक ध्यान से है वो ही करेंगे तो result हो ही आएंगे एक बार result यह देख राब आता है तो आपको self analysis की जड़रत है कि मेरे से कहां गलती हुए उसके बाद ही result update हो सकता है वरना तो बार-बार सेम चीज़े करने से बार-बार चीज़े वही रिजल्ट आपके देखने को मिलेगा हां अब कंफ कोर्स तुरेंट हो जाएगा डेड़ महीने में हो जाता है 15 दिन में भी हो जाता है ठीक है वह जल्दी-जल्दी हो जाते है क्रेस कोर्स एक बैटर ऑप्शन हो सकता है बट आप कुद सोचिए कि भाई पढ़ाई का सोटकट ही नहीं होता आप एक बात बताईए यदि आपने उसी कोचिंग से ठीक से क्लासेज नहीं लिया है तो आपको क्रेस कोर्स कैसे सलेक्ट करवाएगा ध्यान से समझीए क्रेस कोर्स के वर एक ही कंडिशन में इफक्टिव हो सकता है जब आपने छे महीन तक लगातार यदि आपने कहीं से कोचिंग किया है और वो ही टीचर आपको क्रेस कोर्स कराएं जिन से आप पढ़े हो तो यही क्रेस कोर्स इफक्टिव हो सकता है ज्यान से समझे इसको अननेसेसरी पैसे कराब ना करें वैसे मेरे यह पर्सनल एडवाईज है ना किसी कोई कोचिंग सेंटर के अगेंच है ना किसी स्टुडेंट के अगेंच है अपना अपना व्यूए कोई कुछ भी कर सकता है ज्यान से समझ लीजिए डाइरेक्ट क्रेस कोर्स करने का कोई फाइदा नहीं है ठीक है कोई सौटकट नहीं हो सकता पढ़ाईगा क्रेस कोर्स एक ही कं कर दिया मेरे सोर्टर मेमरी में वापस इसको बेजना है तो क्रेस्ट कॉर्स एफेक्टिव होते हैं समझ रहे हो बत को कोई सौर्ट कट नहीं होता पढ़ाईगा मैं आकिकत बोल दे रहा हूं क्रेस्कोर्स करने के चकर में एक चीज जरूर हो जाएगी यह डाइमेने भी खरा दे रहा हूं जिन्होंने कोचिंग करना के आपको पता है कि मेरी कोचिंग मैं सब कुछ मुझे समझा दिया है मेरे अच्छे नंबर आ रहे हैं टैसरीज देखी देख ले अच्छे तो स्टुडेंटों आपको कुछ करने की जरुद नहीं है आपको जो भी अच्छी लगे पकड़ और दिरहाद दड़ आपके प्रैक्टिस करो नौट्स निकालो बार बार नोट्स को क्लियर कीजिए जो भी आपने किया उसको क्लियर कीजिए कोई नहीं होना चाहिए ने क्रेस्कोर्स जोइन करने की जरूट पड़ेगी नहीं है टैस्ट्स जरूर इप्मेंट करो मैं टैस्ट्स जरूर जोइन करें जो भी आपको अच्छी लगती है वह तो कुछ इस्टुडेंटों फाइनल ये पास करके निकलें अभी कि वह क्या करें तो ध्यान से समझे उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि वह न्यू बैच जोइन करें बिना किसी के नौर सेट ट्वेंटेवन के टैंसन की होए कल होता आज हो और आज होता अब हो समझ रहे हो बात वरना जादा तरे स्टुडेंट के अदलती करते हैं क्रेस्कोर्स जोइन करत पढ़ेंगे क्योंकि मैंने कुछ सुन लिया है जिमाख उनका सुनेगा है नहीं दो महीने यह जाएंगे इदर भी एक-दो महीने जाएंगे बहुत बड़ा बंदा लॉस होई जाता है और पढ़ना वाले का ही सलेक्शन होता है तो तीन एडवाइज मेरी तरब से हैं कि जिसने प्रोपर पढ़ाई की है जिसको पता है कि हाँ मैंने स्टेडी कर रखी है ट्रेस कोर्स करने की यदि नौबत आती है तो खुद के टीचर से ही करें पहली बात ठीक है दूसरी बात यदि स्टुडेंट फ्रेसर है उतनी आप पढ़ाई नहीं है तो वही आप कोई भी नया वेज़ पकड़ के जो भी कोछिंग आपको अच्छा लगे नया वेज़ पकड़के पढ़ाई करना शुरू कर सकते हैं तीचरों का पढ़ाई हो समझ में आये और अच्छे से पढ़ाई है बस ऐसे टीचर पकड़ लो ज स्रीज की बात कर रहा हूं यह दि मोर देन 50 परसेंट आ रहे हैं तो आपको सेलेक्शन होगा इसमें कोई डाउट नहीं है आप आपके नोट्स को क्लियर करें और क्योशन की प्रेक्टिस ज्यादा ज्यादा करें तीन अब करते हैं क्योसन आंसर ठीक है डेखिए कल के लाइन में फिर से बोल देता हूं ज्यान से समझें कि जिनके उपर जिम्मेदारियों का बोज होता है उनके पास रूटने का वक्त नहीं होता है ठीक है यह नहीं कि मैं क्या करूं कैसे करूं सिधी सिधी बात है स्टार्ट कीज़े आज से अभी से खानी कदम अपने आप तरीका निकलेगा कि क्या करना है ठीक है दिख्या जी ने पूचा है नौर सेट कब होगा आपके अभी तो बताया अक्टोबर में होगा मेरे अक्टोबर पर बाकिया आप देख लो ठीक तो ध्यान से आगे की बात करते हैं इमेजबेट करसं से चलिए फास्ट बास रिव्यू करते हैं कुछ चीज़े हैं जो टीसल की तरब से आपको समझाय जा रहा है ध्यान से समझना ओफिसर नौकरे लगना बहुत जरूरी है कल भी मैंने बात बतायती कि बैठकर खाने वालों की इज़त का हैं साब दुनिया म आपकी पढ़ाई को सो परसेंट अंजाम तक पहुंचाने के लिए टीएसल ने स्टार्ट किया है एक ऐसा सेलेक्शन बैच जिसके अंदर यदि आपको एडवीशन हो जाता है तो सो परसेंट आपका सेलेक्शन सूनी सीत होगा विदिन वन येल कोई साभी एक्जाम हो उसक इसके कुछ बेसिक पॉइंट से आपको बदा देता हो फिर मैं इमेज बेस करवाऊंगा दो मिनिट में पूरा हो जाएगा दो मिनिट भी नहीं लगेगे इस स्पेशल ट्वेंटी बैच में जो सूपर ट्वेंटी बैच है इसके अंदर जो 100 परसेंट गारंटी के साथ है जो टाइम होगा इसके अंदर सुबह साड़े आठ से लेके और देड़ बजे तक क्लास सलेगी बाद में लाइबरेरी होगा दो बजे से साड़े साथ बजे तक आगे की बात की जाए तो वहिया इस टेस्ट के अंदर स्टुडेंट को डेली टास्क कम्प्लीट करना जरूर किसी भी कंडिशन में फोल्डेस से ज्यादा आफ नहीं रखने है फोल्डेस का यह ओफ रहेगा चार दिन कोचिंग भी बन रहेगी एक दिन की एक दिन और मैने में दिया जा सकता है नेक्स्ट बात की जाए कि पॉइंट में तो दूसरी समझ लीजिए कि 100 परसेंट इंडि विजोल अटेंशन होगा डाइरेक्ट मेरे एंडर में रहेंगे बच्चे सारे के सारे एक कोई कोचिंग वाली बात नहीं यह तरह है पूरी तरीके से दूसरी बात कि इसके अंदर क्लास के अंदर तभी एंट्री होगी जब लास्ट डे का टास्क कंप्लीट हो जाएगा औ यह तेसल नहीं लेगा इन पैसों से इस्टुडेट के लिए बुक की करी दी जाएगी आगे के बात करते हैं और नेक्स्ट सेकिंड डे भी यह तो सारी सारी क्लास सस्पेंट कर दी जाएगी दूसरी बात एड्मिसन क्राइटिरिया बहर टफ रखा है क्योंकि हम चाहते हैं से जो भी क्लास होगी 25 तकूल की सल सब के अंदर जो भी भर जाएगा उनको ऊॐ बहर लाएं भी सबस्ते का बात कर दिया जाएगा और उस यदी तो क्वालिवाइं 50% होगा पीस की बात किया जाए तो इस बेच के लिए बहुत ही कम पीस में रखाया 25,000 अगले बेच कम से भी कम जो आएगा 40,000 प्लस में आएगा इससे नीचे संभावना नहीं है अगला बेच 40,000 प्लस में ही आएगा ठीक है 100% सेलेक्शन की हम बात कर रह होगी वो बोले मेरे सिर्दर्द कर रहा है मेरे तो फेट में दर्द हो गया है अम मैं नहीं करूंगा कोई एक्स्क्यूज नहीं चलेगा किसी भी कंडिशन में इस नहीं होगी और स्टुडेंट को 100% खुद का इस पर देना ही पड़ेगा बात की सारी चीजे सो जाने के लि ट्रीक से देखिये और रिस ट्रेंट है क्या फिक है यह फिर माइटर नंए क्या यह फिर है यह जो इमेज में दिख रहा है बेसिक पर्नावेंटल के आपके इमेज में आपको यहां पर दिखा रहा हूं अनीता जी जैपुर में नहीं है दिल्ली में है बदाइए यह चीज क्या है क्या लगाया है उन्हें इसमें देखिए यह पेशेंट का हैंड है नीचे एक आपके इस पंज टाइप का एक पैड है उसके उपर हैंड रखे हमने इसको कवर किया हुआ टाइप किया हुआ ठीक है यह क्यों यह इसलिए करते हैं कि पेशेंट राइस ट्यूब ना खीचे आई यूट्यूब इनको ना खीचे कैठेटर को ना खीचे scratching नहीं करे ठीक है scratching नहीं करे तो यह आपके जो image device है इसका नाम है क्या? Miten क्या नाम है? Miten actual में देखा जाएं तो यह hand restraint है पर आपको यदि specific name आये याद है तो अच्छी बात है specific name ज़्यादा तर पूछे जाते हैं तो यह क्या है? Miten restraint या Miten restraint आप इसको बोल सकते हो ठीक है? किस चीज के लिए काम में लिया जाता है? officer देखिए यह काम में लिया जाता है कि patient क्या आप ना करे disclose ना करे tubing को कोई invasive equipment में प्रेशारी ना करे remove ना करे dressing को catheter ना करे खीचे rise tube ना खीचे इनके लिए काम में लिया जाता है patient को physical injury से भी बचाता है ठीक है? next next आपके सामने है देखिए कल वाली image है बट question कुछ और पूचा है question कुछ और पूचा है ठीक है? ध्यान से समझे यह आपके सामने option निकाल देते हैं यह आपके सामने option है oh sorry कुछ और पूचा है which is known as loop colostomy बताईए option A, option B, option C, option D कौन से को loop colostomy बोलेंगे? जल्दी से बताईए कौन सी colostomy को loop colostomy बोलेंगे? जल्दी से टाइप करके बताईए सभी nursing officer बहुत अच्छे-अच्छे क्योंसन है आगे? very good answer सभी ने करीब-करीब सही जवाब दिया है officers ने बहुत बड़े बात है इसी बात में like कर दीजिए वीडियो को बहुत अच्छा जवाब दिया है ठीक है? यह A, actual में देखा है देखो यहाँ पे यह colon loop like structure बना रहा है ठीक है? यदि इसमें होती है option A कौन से column की बात कर रहा है ascending colon ठीक है? ascending colon कौन सा है यह? ascending colon है ascending colostomy भी बोल सकते है ascending colon colostomy भी बोल सकते है यह वाला B वाला option कौन सा है transverse colon transverse colon यह आपके क्या loop colostomy को indicate करता है ठीक है? और transverse colostomy यह कौन सा है आपके? descending colostomy यह descending colon यहां पर ओपनिंग करेंगे descending colostomy यह आपके कौन सा sigmoid colon कौन सा ओफिसर sigmoid colon तेके आपको पता है sigmoid colon के अंदर जो colostomy हो रही है इसी को बोलते हैं end colostomy क्या बोलते हैं end colostomy बोलते हैं officers तो यह कुछ बेसिक चीजे भी है जो आपको इसके साथ साथ इसका आंसर कोंसा है v-, transvers, kolostromy कोई क्या बोलते हैं, loopεια counselor भोलते हैं, यह ठीक है, काभी अच्छे क्योंसन लेकर हैं, आज आपके सामने, next question की तरफ चलते हैं, घखै यह डेखिए इसमें इमेज लगाना बूल किए डाइट टांसर देदीजिए बताईए सपेसिक ग्रेविटी ऑफ यूरेन किस से मीजर करते हैं और आम जल्दी शें पढ़ेंगे बताए ओफिसर specific gravity of urine किस से मीजर करते हैं very good very good बहुत बढ़िया ठीक है refractometer refractometer बिलकुल सही है refractometer भी specific gravity measure करने के लिए काम में लिया जा सकता है दूसरी बात की चाहिए hydrometer याज hydrometer भी specific gravity measure करने के लिए काम में लिया जा सकता है reagent strip भी काम में लिया जा सकती है मतलब आपके दी सही answer है याद रख लीजिए officers इसको जानातर हम या तो hydrometer answer देते हैं या refractometer देते reagent strip से भी किया जा सकता है मेरा purpose था आप तक यह तीनों चीजें पहुचाना I think it is out ठीकर that's why next question भी आ जाते हैं यह आपके सामने next question आ गया है ठीक द्यान से समझना है officer द्यान से समझना है इसके अंदर कुछ मैने एक interactive बनाया है question को काफी इंटरेक्टिव बनाया है खेला होने वाला question है तो समझना है ठीक से खेला होने वाला question है यह ठीक है तो क्या पूछा है which point is accurately denoting the specific gravity of urine यह आपका urinometer या hydrometer डाला हुआ है ठीक है पहली बात चलो मैं बाद में समझाँगा आप यह भी सी करके answer दे सकते हैं थी नहीं option है point A मतलब यह वाला यह वाला यह पॉइंट यह मतलब point B और point C मतलब यह वाला यह अब बताईए कौन सा point बता रहा है कि कौन सा point बता रहा है कि यूरिन की specific gravity कितनी है कि जल्दी से प्रेक्टिकल बेस के क्योसन है officers कहीं नहीं मिलेंगे ऐसे क्योसन टीसल खुद create कर रहा है प्रेक्टिकल बेस के क्योसन टीसल खुद क्रियेट कर रहा है भाई कि वेरे गुड आने लगे उटपटंग जवाब सभी के जैसे ही एक कसन को ठीक से create करो सब बाहर हो जाते भाई ऐसे कसन आते हैं में पहले बोल रहा हुद रटा हुआ कुछ नहीं आता है हाँ जी को कोई भी जोईन कर सकता है लाइव क्लास खुस्पुजी ने पूछा है कि त्रिव्यवन जी ने काफी सराहना किये मैं क्लास के बीच में नहीं ले रहा हूं को कमेंट को ठीक है इस्टुडेंट सुरे उसके लिए बीच बाद में उस समझें बात करूगा ओफिसर जल्दी से ज्यां दीजिए बताईए बताईए कौन सा एब और सी कौन सी बात कर रहे हैं कि मेधा जी बताईए मेधा ऑं और सब्स Pan» है विकास जी यह अच्छ स्टुडेंट से बताईए आज गलत नहीं होना चाहिए वेरी गुड अंसर ठीक है ध्यान से समझिए ओफिसर जो इसमें ये आपके एक जार है जिसको पहली बात तो थ्री फोर्थ बढ़ते हैं पहला किसम तो ये ही आगए कि कितना फिल करेंगे यूरिन से थ्री फोर्थ पिर ये आपके हाइड्रोमेटर और यूरिनोमेटर है जिसके उपर क्या है ऐसे मार्किंग लिखी हुई है जब इसको डाल देते हैं तो ध्यान से समझिए ओफिसर ये फ्लोएट करता है या तो इस साइड में आ जाता है या उस साइड में आ जाता है तो यहाँ पे जो यूरिन के दो लेवल बन जाते हैं एक अपर लेवल एक लोवर लेवल ऐसे हलका सा ऐसे दिखेगा यूरिन जैसे यह बराबर है बट अलका सा ऐसे दिखेगा यूरिन दो लेवल बन जाएंगे एक को बोलेंगे अपर लेवल ओप मैनिसकस घृट वी इंडेकेट कर रहा है किसको लवर लव यह रहा है उसको होई नहीं सकता और इस में आपको सबस्देना कौन सा lower level of Deus MCT करेक्ट आंसर कौन सा देने आ थि आपको करेक्ट आंसर दिने lower level स्मायो lower level of meniscus थीक है ओफिसर यह दी उसका करेक्ट आंसर है lower लेवल आउफ मैंनिसकास नेक्स्ट सब का सही निकल गया तेसर वालों का और कुछ बार वालों का भी सही निकला है कोई बात नहीं यह द्यान से समझे देखिए यह इस इंस्ट्रुमेंट को बीटाडिन के साथ वॉस किया जा रहा है इंस्ट्रुमेंट ठीक से देख है ज्यान से एक बार देख लिजिए एक हैं और क्यों कर देखिए किस में पूछा क्या है कि का सर बड़ी एक हैं फिर बताना जवाब कर सो इसमें संन दूसरा रह गया इमैस दूसरी रह गही है नि आ aby seven दूसरा रह गया इमेज दूसरी रह गई है ठीक है जान से समझिए एक वान मिनट प्लीज वान मिनट प्लीज मैं इसको फिक्स कर देता हूं कर देखिए इसको काट दीजिए यहां से ठीक है यूट फोर इतना ही है ठीक है पुराणी इमेज से एडिट किया है इसलिए दिक्कत होगे इतना ही है अब जवाब दीजिए इसके हाँ जी अब जवाब दीजिए क्योशन एडिट हुआ है थोड़ा सा सौरी अब जवाब दीजिए इसका वेरी गुड सई जवाब दे रहे हैं आप लोग बहुत बढ़िया आज कल खूब अच्छे जवाब दे रहे हैं मतलब इसकी तयारी अच्छी हो रही है आपकी ठीक ह हुआ है कि एक चोर में देगा जाए तो क्या नाम है इसका नाम लिक्के बताऊ जल्दी से डिक है एक २ीशा है जो यहां से इसके इस अवापन रखने के लिए यह काम लेटेए और बेजांब नखने के लिए कौमन कि रिखने के लिए काश मेर के लिए किसके लिए स्मीर सेंपलिंग के लिए काम में लेते हैं ऍजु करते हैं कॉसृ कॉर। कस्को ना मैं और बएसों जरूर आते हैं भई फैसक्षो ब संप्लिए काम में लेते हैं तो पताँ में का। स्क्रीनिंग आपके सरवाइकल केंसर के लिए डिटेक्ट करने के लिए यह चीज कर कसकोस स्पेकूलम है बस कई बार नाम पूछता है तो नाम जरूर याद रखना बागी तो देख लिया जाएगा ठीक है नेक्स्ट पे चलते हैं और अच्छे काफी इमेज आपके लिए तयार करके लाएं यह देखिए एक नया किसन बनाया है हाँ जी ए बी और सी मतलब इन में से ए बी सी बताना है विच आप फोलोविंग इंडिकेट दी साइज ओप ट्रेकेस्ट्रमी ट्यूब बताएं ओपिसर्स कौन सा इस में से इन ए बी सी में से कौन सा इंडिकेट करता है एका मतलब यह पूरी है पूरी को यह बोला है अब बताना है वेरी गुड आंसर आज तो बहुत बढ़िया सवालों के जवाब दिये हैं आपने बहुत अच्छी बात है मजाग नहीं कर रहा है आपका नोलेज काफी अच्छा हो चुका है आप अब नोर्शेट के कहीं कबिल होने की स्थिति में आ गए हैं ठीक है काफी अच्छा नोलेज हो रहा है बहुत बढ़िया ऐसे मैनद करते जारे होगे तो देखो इस प्लेट को बोलते हैं फेस प्लेट करते हैं यह का कौट की साइज और कोई हैं करता है की साथ को तो पराक्टांशर इस रहेगा एफडल होगा एक दिन आपके parents को नाज आप पे जरूर होगा हाँ जी पाइल जी बोल रहे है all credit goes to TSL पाइल जी अभी तो nursing में लोग नाम ही नहीं जानते कि TSL नाम की कोई चीज है क्या बस आप लोगों के selection से ही इतियाज रचा जाएगा आपकी बार हाँ जी बताइए दी ट्रू रिगार्डिंग इमेज जल्दे से बताइए बेंजी के आप में कुछ हो गया है और बेंजी ने पट्टी बान ली है बताइए क्या है क्या हुआ बेंजी को बता लगाओ वेरे गुड आंसर सब ने सही जवाब दिया है एक चीज तो मैं स्पेसली नोटिस कर रहा हूँ और आज आपकी तारिप किये बीना नहीं रह पाऊंगा मैं देखिए ध्यान से समझिए मतलब 99% तो इसले स्टुडेंट आर गिविंग एक्यूरेट अंसर ठीक है एंड एप्रोक्सिमेटली 10-12 परसेंट आदर स्टुडेंट आर गिविंग एक्यूरेट आंसर जब भी क्योसन को गुमाते हैं तो मोस्ट अपने स्टुडेंट सही आंसर देते हैं इसका कारण कुछ भी हो सकता है हमारे पास हमारे कोचिंग के पंदे ज्यादा पढ़ने आ रहे हो यह हो सकता है बट मैं इतना मानूंगा कि आपको बले ही आपको बले ही हमने अच्छी चीज हो सकता है ना कराई हो बट आपको क्योसन को देखना जरूर सिखा देंगे और क्योसन को देखना सिखा जाए तो यह कुण इतना ही तो नहीं होगयं यह कॉन रखीये फीड्र ऑ एट के सिंसे बान रखें वैसे यहां पर एंकल पर रिस्ट पर वैसे भी figure of 80 बानते हैं exam में तो इतना ही आता है कि यहां पे कौन सी type की bendizing होगी यह simple boost है चलिए मैं आपको एक और सवाल देता हूँ उमीद करता हूँ कि आप उसको सही करोगे आया ना बोलो देख और किसन थोड़ा सा आगे बढ़ा के देखिए students के parents भी वीडियो देख रहे हैं कितनी अच्छी बात है कितनी अच्छी लगती होगी एक टीचर को ठीक है तो तुरिवोन जी बहुत बहुत आबार आपका कि देखो हमारे पिताजी के उमर के लोग भी जब सराह ना करते हैं तो कापी अच्छा लगता है वैसे हम वेight कर रहे हैं तब से वेट कर रहे हैं कि एक दिन हमारे पीताजी भी बोलेंगे कि आ तूठीक कर रहा है पता नहीं कब बोलेंगे ठीक है सायद बिल्कुल क्लीर ट्रांस्पेरेंट हो जाएगा तो ही बोलेंगे है कि एथा है यह moyen मुझेथ लगते हैं ठीक है तो चलिए कोई बात नहीं अच्छी चीज़े करते रहते हैं तो next question हो जाए यह लिए next question next question बैंजी के सिर में लग गई बैंजी सारे दिल अड़ाई करते रहते हैं इदर उदर तो कहीं कहीं लगी सकती है आपकी बार सिर्फ और दिया बैंजी बैंजी को डाई सो लोग मारने के लिए इसके पीछे भागे थे ठीक है इसको दो साल से मार रहे हैं बैंजी को समधरे ब जल्दी से कौनसा अंसर होगा जल्दी से बताए ओफिसर वेरी गुड़ सही आंसर जाधा तर लोगों ने सही आंसर दिया है ठीक है तो very good सही answer दिया है कोई दिकत नहीं है इसमें ठीक है आपको पता है छोटी छोटी चीजे छोटी छोटी चीजे इनसान को महान बनाते हैं और इसी लिए कुछ लोग अलग होते हैं और मैं इस अलग वाली मुईम में ऐसा नहीं गिटियसल वाले आगे गए इस बार कु ने फिर सही अंसर दिया है में बहुत ही अच्छे क्यासन करती है इसमें को डवट नहीं है तो में जी बहुत बहुत दन्यावाद आपको इतना सोचने के लिए जी टेक्निक क्यस्सटनी आसिके जाजबाउट बेंड़ेज टाइप ओफ बैंड़ेज चाहिए तेकनीक ऑटेक्निक हैं तो जाम क्युक्ट बेंड़ेजिश आ ऐखेला किया थिक है औक थेज क्याूनियों मस्क्त्रूरणय बहुत है उस यहिं लोग इधर सी उदर होगे बट कोई बात ने ऐसे खेला हो हो के ट्रेंड हो जाओ गैं तो fae यह आनसर पिया है बेंडेजिं टेक्निक जो होगी वह यहां पर केya लडेजिंग होगी करें केले हिलाइन बेंडे ले रहे हैं तो यह कौनसी आपके गोउज बेंडेज है ठीक है कईयों ने मानलोग तुक्के में ए लगा दिया हो तो बहुत बड़ी बात है ना बाकी ये गोज बेंडेज आपके है तो घान से सांती से क्योसन को पढ़ना होता है वेसे इतना बुरा एम्स में नहीं होगा या तो ये ही दिया जाएगा या ये ही दिया रहो ठीक है आग लगने पर थोड़ी को देंगे पहले समर्सिबल डालके टैंक बरके तयार रखेगे लगते आपके तूट पड़ेंगे पानी लेकर ठीक है तब जाके बात बनेंगी बहुत बड़ी बात है ठीक है नेक्स्ट आगे के सवाल पर चलते हैं नेक्स्ट ये ठीक है बाके आप खुद सोचिए ओफिसर कि इसकी क्लीनिंग कैसे करेंगे ये एक्जाम में आने वाले कैसंस हैं हमने इसको फॉर्मूलेट किया है कि आप एक अच्छा जवाब दे पाओ ठीक है बताए क्लीनिंग ओफ इस वूंड सुट भी किदर करना चाहिए किदर किस डाइरेक्शन में सोच के बताना इस बार एस एफटिक टेक्निक के साथ चलना है मतलब खराब नहीं करना वूंड को अब बदाए क्या क्लीनिंग टेक्निक रहने वाली हैं यहां पर कि सोच के जवाब दीजिए बस बिलकुल सही होगा कोई गलत नहीं होगा कि आगे वाइस है कि वेरी गुड्ट सही आंसर आया योगिता जीशने शहीलिका है ठीक है मेधा जी न शहीलिका है पूजा जी ने शहीलिका है ठीक है इस सभी स्टुडेंट्स ने और दिए को सिच्टूड़ ने कौनसा wound है कौनसा wound है name लिखे type कीज़े कौनसा wound है कैसा दिख रहा है आपको vertical है horizontal है ठीक है या wound around the drain है बताए या wound with drain है कैसा है अरे close को छोड़ो वो बताए horizontal है vertical है या फिर wound with drain है कैसा है आप मन्यो रंजन जी वर्टिकल ऐसे होता है ऐसे होता है जिए को बोलते हैं वर्टिकल ऐसे उंड को ऐसे को बोलते हैं about horizontal और यह ड्रेन और इसके अंडरू अराउंड एसा ठीक है तो ध्यान से समस्ड़ी कि कि कभी भी वूंड को cleaning करने का किसना यह ध्यान रखना है यह दि वर्टिकल वूंड है तो टॉप टू बोटम क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद यहां पे एक पैंट लगा देंगे और बेंडेजिंग कर देंगे इसकी ठीक है दूसरी बाद यह आपके औरिजोंटल वूं करेंगे ठीक है ऐसे क्लीनिंग टेक्निक इसकी रहेगी ठीक है तो मीडियल टू लेटल ओप यह जरूर आपके सही है इसके अंदरा अंसर राइट लैप्ट को कोई पंगना नहीं है उंड डेन वाले वूंड एक क्लीनिंग अराउंड डेन करते हैं तो सर्क्यूलर मोशन मे सेंटर टू पेरिफिरल ठीक है तो यह आपके ड्रेन वाले का ओप्सन होगा यह आपके ओरिजोंटल सोरी वर्टिकल का ओप्सन होगा यह आपके ड्रेन वाले का ओप्सन होगा यह आपके ओरिजोंटल का ओप्सन होगा राइट टू लेट यह कोई ओप्सन नहीं है ठीक है यह आपके wound cleaning याद रखना है officer, ठीक है, wound cleaning याद रखना है, वैसे यह wound क्यों किया होगा, कौनसा operation किया होगा, इसमें सोच के बताओ देखें, कौनसे operation के लिए यह wound किया होगा, इतना बड़ा, related to any type of thyroid surgery officer, कौनसा thyroid surgery के लिए कुछ न कुछ किया गया है, यहाँ पर, ठीक है, ठीक करक्त आंसर सी, next, बताइए यह, the image measuring device name is, the image measuring device name is, सोच के, सोचिए, समझिए, फिर बताइए, कि यह क्या है, क्योंसन में क्या पूछा है, उसका जरूर द्यान रखें, क्योंसन में क्या पूछा है, उसका जरूर द्यान रखें, officer, very good answer, बहुत बढ़िया जवाब दिया है, बहुत बढ़िया जवाब दिया है, ठीक है, देखिए, actual में बात की जाए, तो यह इसकी बात कर रहे है, इस instrument की बात कर रहे है, ठीक है, कि यह instrument क्या है, तो बात कर लेते हैं, कि क्या है यह instrument, ठीक है, यह actual में देखा जाए, तो कुछ एक manometer है, ठीक है, यह क्या है, manometer है, manometer क्या होते है, pressure measuring device होते है, manometer, बट यह aneroid नहीं है, क्योंकि aneroid only air से measure करता है, यहां तो fluid से करता है, ठीक है, अब आपके lumber puncture है, क्या है, यह सोचिए, instrument पूछा है, procedure lumber puncture हो सकता है, बट इंस्टुमेंट पूछा है, तो दो चीज है, CVP manometer और CSF manometer, देखिए, दोनों manometer सेम ही होते है, CSF वाल है और ये भी, बस reading का फरक होता है, और ज्यादा कोई फरक नहीं होता है, एक में reading जादा होता है, एक में reading कम होता है, बस इतना सा ही है, ठीक है, और reading भी कोई कम ज़दा है, वह ज्यादा फरक नहीं होता है तक ही रीडिंग रहती है इसकी 20 है उसकी 20 है अप्रोप्सिमेंटली सेंटेमिटर हो तो इसकी मतलब यह आपके पांस से पंद्रह और वह चार से बारा ठीक है इतना है तो लेने की जरुत नहीं है मतलब सेम ही आपको दिखेंगे सेम ही होते हैं है दोनों मैनोमेटर सेम ही है कोई मेंदर डिप्रेंट नहीं है देखने से नहीं मिले बट आप सोचल के लंबर कंचल कर रहे है इसलिए को इस पर आजाएंगे आप CSF मैनामेटर बोल सकते बाकि मैनामिटर यह है तो जिनोंने सीबीपी बताया वह भी सई है बट गिवन यह देखिए आगे इसका भी जवाब आप देखें बताएं बारह नमर का किसन है स्वारी ठीक है इमेज इस्ट्रूमेंट जीरो लेवल सुट भी एड़ यह सीवीपी मैनोमेटर लगा दिया है अलग से आप बताएं इसका जवाब दीजिए प्लीज काफी लोग लुगावने आप्सन मैंने दिये और मैं कॉंस्टेंटली वोच कर रहा हूं कि कौन-कौन स्टुडेंट क्या जवाब दे रहा है क्योंकि टी एसल ओनली एंड ओनली क्वालिटेटिव किसन ही कराने में बिलीव कर रहा है और इसलिए मैं स्पेशल सेशन लेके आ अमने उब रहा हूं आपके लिए बनाके itself very goodomena नसर पर इंटर कॉंस्ट कॉछटल स्पेस तक है मैं बोल रहा हूं लेवल कहा ना चाहिए इस में मैं लयूटता कॉंस्ट फॉर्ट इंटर कॉंस्टल सपैस किस के लिए बोल रहा हैँ आप 100 वरको पार्ड के लिए बोल रहा ह किसके लेवल पे होना चाहिए किसके लेवल पे होना चाहिए ऐपक्स ओपर अपने तो निसान लगा लगा दीजिए उपर महार लगा दीजिए और इसके उपर भी दिए के एक ही है वैसे देखा जाए तो फोर्थ इंट्रकॉस्ट्रल स्पेस दोनों के लिए काम में लिया जरत है ठीक है एक्चॉल आंसर है राइट एट्रियम जबी भी सीवीपी की बात आये तो सीवीपी का जीरो मतलब यहां पर इसका जीरो होता है ठीक है नीचे माइनस फाइव तक होता है उपर वन टू से सुरू हो जाता है ठीक है तो यह जीरो किसके लेवल पर होना चाहिए आपके राइट एट्रियम के लेवल पर होना चाहिए जीरो किसक वोड़न टीसल ओनली एंड ओनली क्वालिटी एजुकेशन में और कम बच्चों को पढ़ाने में ही विल्यू करता है यह सीधी सीधी बात ही है अच्छा लगा है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अभी ठीक है क्या आपको लगता ह अज़िए मीजरमेंट की से चाहिए क्या आपको लगता है कि इस पे सिधी कमेंट स आते हैं तो मैं कल इस पे प्रीजर पुरा पूरा आपको करवा दूगा नहीं आते हैं तो आरम इसे तक के अलगा और सो ठीक है जो यहां तो यूट्यूब है संख्या बल के आगे ही चलेगा मामला ठीक है तो यह लास्ट इमेज में और दिखा देता हूं आपको यह लीजिए यह लॉंच किया एक नया बैच बैच 07 रजिस्टेशन होपन है बैच 07 15 अगस 2000 के लिए ठीक है साड़े 8 बजय से देड़वजी तक क्लास होगी सारे के सारी लाइव क्लासेज होगी आपके सेव रहेगी वन यर के लिए ठीक है डेमो क्लास 16 अतारिक और 18 तारिक खोड़ा सा चेंज है इसको हो रही है दो दिल के डेमो हो चुकिये और आगे भी चल रही है कोई भ पड़ेगा तब जाके 1567 की डेमो क्लास मिलेगी रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना है तीएसल मोबाइल एप डाउनलोड करना है उसके अंदर डिटेल्स करनी है डिटेल्स करने के बाद आरेस 500 500 रुपए आपको गिवन नमबर और पे मत कर देना इस नमबर पे आपको गू मोबाइल पे रिसीट आजाएगी तीन दिन के आप क्लासे लेकर देख सकते हो यदि पसंद आता है तो रिमेनिंग फीज और देनी है पसंद नहीं आता है तो पांसो भी रिफंड हो जाएगी रिमेनिंग देने के बाद भी 15 दिन का ग्रेस पिरिएड रहेगा यदि आपको ठीक है एमत जी ने लिखाया राइट एट्रियम इज रॉंग तो रॉंग याद रख लो ठीक है द्यान से समझेए यदि आप चाते हैं कि सीवीपी मीजरिंग पे क्लास होनी चाहिए प्रोपर क्यासन होने चाहिए तो एक गंटे के क्लास इस पे ले सकते हैं प्रोपर इमेज बे सारी चीजे दिखा के ठीक है तो कम से भी कम 50 लोगों से उपर के कमेंट आएंगे तो यह चीज करेंगा आज के लिए इतना ही अस्त